अस्सलाम अलेकुम आज हम बनाएंगे भंबई स्टाइल में मटर कीमा चलिए शुरू करते हैं मेरे पास यह मटर का कीमा है आधा किलो के करीब वेट में 500 गिराम हमने कुकर में ओयल डाल दिया है तीन बसे चार बड़े चम्मच और इस तेल मेरा गरम हो गया है इसमें हम प्यास डाल देंगे प्यास को थोड़ा हम ब्राउन करेंगे प्यास मेरी ब्राउन हो गई है इसमें हम अधर्ग लस्टान का पेस्ट डाल देंगे इसी से साधी हम हम किपना सलंगी डाल देंगे इसको हम मिक्स कर लेंगे इसमें थोड़ी सी हमने प्यास रोक ली थी वो भी हम इसमें डाल देंगे यह मेरे थोड़े से सूखे मसाले हैं देल टीस्पून धनिया वन टीस्पून यह हल्दी पॉडर और आधा टीस्पून लाल मिर्च पॉडर और नमक नमक अपने टेस्ट कर रख दियेगा किमे को हम भूल लेंगे किमा जो है मेरे मसाले के साथ भूं गया है इसमें हम एक कप पानी डाल देंगे और इसकी अब हम लिट लगा देंगे थोड़ा सा इसको हम गला लेंगे किमा कंवा जो गल गिया है मेरे पास पाव भर के करीब पालक है जिसे हमने छोप कर ली है यह 2 मैने टोब होati लिए बड़े इसको हमने चुट़ा चुटा काट लिया और जो फरी मिर्चे है इसे हमने भी की वारी के ऐड़ लिया है अभी से ऐम ऐसमें अएट कर देंगे मेरे पास एक गड़ी की गरीब सोया और मेथी इसे हमने दोनों को एक साथ काट लिया है और धोके अच्छी तरह से इसको भी हम आट कर देंगे इसमें इसे हम मिक्स कर देंगे इसमें हम थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे सोया मेथीस में जो है देखी एक दम बुझ गया है इसी के पर हम एक ये खास चीज डालेंगे मटर एक प्याली हमने इसमें मटर एट दिये हैं फसल की चीज है आजकर और ये जो हमारा कीमा तयार हो रहा है ये हमने बॉम्बे में खाया था तो हमें बहुत अच्छा लग रहा था तो हमने सोचा कि इसको एक बार हम भी ट्राइ करें अब इसे हम गला लेंगे सिफ एक ही सीटी लेंगे और ये तयार हो जाएगा हमारा कीमा कीमा हमारा पुरी तरह से रेडी हो चुका है ये देखिए कीमा मटर पालक और सोया मेथी ये सारी चीजे हमने इसमें डाली है अब इससे हम सर्फ करेंगे अब फिर आप से मिलते हैं तो मेरा कीमा रेडी है बंबई वाला बंबई के स्टाइल में मैंने ये बनाया है अगर आपको मेरी रेसेपी पसंद आए तो लाइक करिएगा और शेयर करिएगा सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिएगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में अल्ला हाफिज उनसे लाज झाओ करिएगा